हे गाइस, मैं हूं KKZ और आप देख रहे हैं हमारा चैनल KKZ and I T technicals. तो आज हम HTML के कुछ और पॉइंट्स के बारे में डिस्कस करेंगे। तो हमने प्रीवियस वीडियोस में आई फ्रेम के बारे में देखा था कि कैसे आई आप आई फ्रेम क्या होता है, HTML iframe, ठीक है। तो आज के वीडियो में हम आई फ्रेम के कुछ और फीचर्स के बारे में देखेंगे कि हम उसमें और क्या-क्या चीज़ें इंक्लूड कर सकते हैं। तो हम आज आई फ्रेम के हाइट एंड विड्थ के बारे में बात करेंगे, ठीक है, कि हम हाइट एंड विड्थ जो एट्रीब्यूट्स है उसका हम यूज़ कैसे कर सकते हैं, ठीक है। आप इसका यूज़ जो होता है वो आप इनलाइन CSS के थ्रू भी कर सकते हैं उस टैग के अंदर, ठीक है। जो आई फ्रेम टैग है उसी के अंदर आप इनलाइन CSS के थ्रू स्टाइल एट्रीब्यूट्स के अंदर आप हाइट और विड्थ को सेट कर सकते हैं। अदरवाइज आप इसका जो हाइट एंड विड्थ एट्रीब्यूट्स है उसका भी यूज़ करके आप डायरेक्ट यूज़ कर सकते हैं उस आई फ्रेम टैग के अंदर, ठीक है। तो यदि पॉइंट्स के बारे में बात करें तो use the height and width attribute to specify the size of the I frame, ठीक है। मतलब हम हाइट एंड विड्थ जो एट्रीब्यूट्स है वो हम आई फ्रेम टैग के अंदर इसलिए यूज़ करते हैं ताकि हम जो वहाँ पर जो वेब पेजेस या फिर जो web address S R C attributes है उसके अंदर जो हम वेब पेज का एड्रेस जब हम देते हैं, ठीक है, तो हम उसके साइज़ को, उसके हाइट और विड्थ को मैनेज कर सकें, ठीक है, उस आई फ्रेम के अंदर, ठीक है। इसलिए हम height and width, height and width को एट्रीब्यूट्स का यूज़ करते हैं आई फ्रेम के अंदर, ठीक है। जो हम एक्चुअल में जो हम वेब एड्रेस देंगे एस आर सी के अंदर, ठीक है, वो एक्चुअल में जब वेब ब्राउज़र के अंदर हमारा ओपन होगा, ठीक है, तो उसका साइज़ और विड्थ को डिसाइड करेगा एट्रीब्यूट्स हाइट एंड विड्थ, ठीक है। तो जो हाइट एंड, अब सेकंड पॉइंट के बारे में बात करें, the height and width are the specified in the pixels, ठीक है। जो हाइट एंड विड्थ जो आपका है वो बेसिकली पिक्सल में आपका जो भी आप हाइट एंड विड्थ दोगे उसका साइज वो आपको पिक्सल में एक्सेप्ट करेगा, ठीक है, मतलब उस पिक्सल में आपका एक्सेप्ट करेगा, ठीक है। बस बोलने का मतलब इतना था। मैं इसको प्रैक्टिकल आपको करके बताऊंगा तो आपको ईजी समझ में आ जाएगा, ठीक है। और तो इसके बाद हम डायरेक्टली प्रैक्टिकल में जाके देख लेते हैं चीज़ों को, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, HTML आपका जो सोर्स एलिमेंट है आपको पता है कि रूट एलिमेंट है आपका, ठीक है। तो आपको सिंपली HTML type करना है, उसके बाद उसको क्लोज करना है, देन आपको हेड टैग यूज़ करना है, उसके बाद हेड टैग को भी आपको क्लोज कर देना है, ठीक है। हेड टैग को क्लोज करने के बाद आपको बॉडी टैग यूज़ करनी है, ठीक है, उस बॉडी टैग को भी आपको क्लोज कर देना है, ठीक है। अब आपको इतना चीज़ तो कॉमन है, मैं हमेशा बताता आया हूँ, बॉडी टैग के अंदर वो विजिबल पार्ट होनी है जो आपको चीज़ें आपको वेब ब्राउज़र के अंदर शो करनी है, ठीक है। तो हम सिंपली मैं जैसे यहाँ पर से एक, एक मैसेज पास करवा दे रहा हूँ ताकि चीज़ें आपको थोड़ी सी समझ में आ जाए। एच वन करके मैं यहाँ पर टाइप कर दूँगा आपका HTML simply capital letter में HTML iframe, ठीक है, आई फ्रेम, ठीक, और विथ हाइट एंड विड्थ, ठीक है। ये मैसेज है, बस सिंपली एक एच वन टैग यूज़ किया है मैंने, हेडिंग टैग, ठीक है। इसके अंदर मैं क्या क्या यूज़ करूँगा, आपका आई फ्रेम टैग यूज़ करूँगा, ठीक है। आई फ्रेम टैग सिंपली आपको यहाँ पर आई फ्रेम, ठीक है, आपको ओपन करना है, देन आपको आई आई फ्रेम, ठीक है, आई फ्रेम क्लोज कर देना है, ठीक। सिंपली इसको आप पहले सेव कर लीजिए ताकि बहुत सारे कोड्स क्या होते हैं ना कि टाइप मुझे ना करना पड़े, वो डायरेक्टली आपको वहाँ पर शो कर जाए, हिंट कर जाए, ठीक है। तो मैं आई एफ करके मैं यहाँ पर HTML डॉट, ठीक है, आई एफ कर दिया मैंने, डॉट HTML करके मैं इसे डेस्कटॉप में सेव कर देता हूँ फिलहाल, ठीक है। तो मेरे पास यहाँ आई फ्रेम आ गया, तो मैं क्या करूँगा अब इस आई फ्रेम के अंदर मैं क्या करूँगा, चीज़ों को यूज़ करूँगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पर जैसे यूज़ करता हूँ आपका एस आर सी यूज़ करता हूँ, ठीक है। एस आर सी जो एट्रीब्यूट्स मैंने बताया था कि आपका आ, किसी भी वेबसाइट वेब एड्रेस के किसी वेबसाइट का एड्रेस या यू आर एल को होल्ड करके रखता है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर जो चीज़ें देने वाला हूँ, मैं HTML वाला फोल्डर ओपन करूँगा और इसके अंदर कोई भी चीज़ ले लेता हूँ। जैसे मैं एक कैप्शन वाला चीज, कैप्शन वाला जो मैंने बनाया था टेबल के लिए, ठीक है, मैं उसका यूआरएल ले लेता हूँ कैप्शन, ठीक है, और डॉट तो मुझे HTML रखना ही पड़ेगा वहाँ पर, ठीक है। तो आप यहाँ सिंपली इसे कॉपी करें डॉट HTML, इसका एक्सटेंशन आपको देना पड़ेगा, ठीक है। और मेरा कौन सा फोल्डर था आपको पूरा पाथ देना पड़ेगा, मेरा फोल्डर HTML है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर पाथ दे दूँगा आपका, ताकि वो चीज़ों को मैं यहाँ पर HTML और बैकस्लैश कर दूँगा, ठीक है। मतलब तो आप जनरली आपको देना पड़ेगा इस पाथ को, तभी वो क्या करेगा उस पेज तक पहुँच पाएगा, ठीक है। तो इसके बाद मैं क्या करूँगा, जो हाइट है, हाइट एट्रीब्यूट्स है, उसको यूज़ करूँगा। मैं देता हूँ यहाँ पर टोटली हंड्रेड हंड्रेड करके मैं आपको दिखाता हूँ पहले, ठीक है। उसके बाद फिर मैं इसका जो विड्थ है उसे सेट करूँगा हंड्रेड, ठीक है। आपको पता है कि ये बाय डिफ़ॉल्ट आपका पिक्सल में ही लेता है, ठीक है, चाहे वो आप स्टाइल एट्रीब्यूट्स यूज़ करोगे इनलाइन के थ्रू, ठीक है, मतलब इनलाइन CSS के यूज़ करोगे इसके अंदर, ठीक है, जैसे बाकी मैंने बाकी प्रोग्राम में करते हुए आया हूँ। तो आप यदि इनलाइन CSS का भी यूज़ करोगे उसके अंदर आप हाइट एंड विड्थ सेट करोगे तब भी वो पिक्सल्स मिलेगा, और यदि आप height and width attributes use कर रहे हो, उसको यदि कोई डेटा दे रहे हो, वैल्यू दे रहे हो, तब भी वो पिक्सल में होगा, ठीक है। तो मैंने यहाँ डेटा दे दिया, तो मैं क्या करूँगा इसे जनरली एक बार सेव कर लेता हूँ, ठीक है। फाइल तो मेरा ऑलरेडी सेव है, एक बार मैं इसे रन करा के देखता हूँ। यहाँ पर देखिए मेरा फाइल है, ओपन करा के मैं इसे देखता हूँ कि एक्चुअल में दिखाई कैसा दे रहा है, ठीक है।
तो देखिए मेरा एक फ़ाइल दिखाई आपको यहाँ पर दे रहा होगा। देखिए मैंने टेबल बनाया था कैप्शन वाले पे, आपको पता है कैप्शन वाला जो मैं एक प्रोग्राम बनाया था अमन एंड राहुल वाला, वो वाली। देखिए यहाँ पर आप स्क्रॉल कर सकते हैं वर्टिकली भी, ठीक है, क्योंकि आपका देखिए एक फ्रेम ओपन हो गया। एक तो आपका वेब ब्राउज़र हो गया, उसके अंदर मैंने एक मैसेज पास करवाया था, ठीक है, एक हेडिंग भी दिया था H T M L frame with height and height and width, ठीक है, और उसके अंदर मैंने एक पेज ओपन किया था। देखिए यहाँ पर एक जो फ्रेम है नया ओपन किया है, क्योंकि, क्योंकि मेरा इस एड्रेस को आई फ्रेम ने होल्ड करके रखा हुआ है, ठीक है, इस H T M L caption dot H T M L, ठीक है, यहाँ पर तो फोल्डर है, ठीक है, उसके बाद मैंने स्लैश किया, ठीक है, एक्चुअल एक्चुअल में पाथ देना पड़ेगा पूरे फोल्डर्स का, ठीक है, ये, ये आपका फोल्डर्स हो गया, मेरा HTML फोल्डर के अंदर है, और ये मेरा कैप्शन वाला फाइल नेम है, डॉट एक्सटेंशन मेरा HTML उसका एक्सटेंशन है, हाइट एंड विड्थ आपको पता ही है, एट्रीब्यूट्स है, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हो कि आपका एक फ्रेम स्क्रॉल वाइज भी आप देख सकते हो उसको, ठीक है, वर्टिकल हॉरिजॉन्टल दोनों वाइज आप यहाँ पर देख सकते हो, ठीक है। तो मैं इस, इस क्या करूँगा, इस फ्रेम को थोड़ा बड़ा करूँगा ताकि मुझे अच्छे से दिखाई दे। बस उसने होल्ड कर लिया मेरे इस वेब एड्रेस को या फिर इस वेब पेज को, ठीक है, इस पेज का एड्रेस को होल्ड करके दे। मैं यहाँ पर रखता हूँ 500 हाइट एंड 500 विड्थ, ठीक है। फिर मैं इसे सेव कर दूँगा और फिर मैं इसे एक बार रिफ्रेश करके देखता हूँ। फिर तो बस देख सकते हो जब मैंने 500 यहाँ पर किया, 500 हाइट एंड 500 विड्थ, तो ये पूरी साइज़ ओपन हो गई, ठीक है। जो मैंने टेबल कैप्शन वाला जो पेज था उसका एड्रेस मैंने आई फ्रेम के अंदर दे दिया, उसकी हाइट एंड विड्थ मैंने सेट कर दी, ठीक है। तो आप अपने अकॉर्डिंग इसकी हाइट विड्थ सेट कर सकते हो। यहाँ पर थोड़ी और हाइट बढ़ा सकते हो आप, जैसे विड्थ आप और बढ़ाना चाहते हो, जैसे विड्थ आप 700 कर दो, देन आप कंट्रोल एस भी कर सकते हो, यहाँ से भी सेव कर सकते हो, देन अगेन आप यहाँ एफ फाइव भी कर सकते हो, तभी आपका रिफ्रेश हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए आपने जब 700 विड्थ किया था तो देखिए इसका जो फ्रेम साइज़ है वो आपका हट चुका है, ठीक है। तो आपको अच्छा दिख रहा है कि इस वेब पेज, वेब ब्राउज़र ने आपके या फिर आई फ्रेम ने आपके इस वेब एड्रेस को होल्ड करके रखा हुआ है, ठीक है। तो इसी तरह आप आई फ्रेम का यूज़ कर सकते हैं। तो फिर मुझे लगता है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। जब आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने फ्रेंड के साथ भी शेयर कीजिए। और मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियोज़ में, तब तक के लिए गुड बाय।